एक अमीर लड़का था। उसे एक गरीब किसान की लड़की से प्यार हो गया। लड़की सुंदर होने के साथ साथ काफी समझदार थी। एक दिन जब लड़के ने उस लड़की को बताया कि वह उससे प्यार करता है और उससे शादी करना चाहता है, तो लड़की ने कुछ सोचने के बाद उस लड़के को शादी करने से इनकार कर दिया, क्योंकि वह गरीब परिवार से रिश्ता रखती थी। लेकिन कुछ समय बाद जब ये बात उस लड़के को पता चली तो उसने लड़की के माता पिता से बात की और उस लड़की को समझाया। काफी समझाने के बाद वह लड़की मान गई और दोनों की शादी हो गई। शादी के बाद लड़का उसे बहुत प्यार करता था। दोनों का दाम्पत्य जीवन काफी अच्छा चल रहा था। लेकिन कुछ महीनों बाद लड़की को चर्म रोग, स्किन डिजीजेज हो गया, जिसके कारण उसकी खूबसूरती ढलने लगी। अब लड़की को यह डर भी सताने लगा कि उसकी खूबसूरती ढलने के कारण कहीं उसका पति उसे छोड़ न दे। लड़की उस चर्म रोग को ठीक करने का हर संभव प्रयास कर रही थी। समय बीत रहा था और लड़की की खूबसूरती धीरे धीरे ढल रही थी। एक दिन वह लड़का एक काम से दूसरे शहर गया। लड़का जब वहां से वापस आ रहा था तो उसका रास्ते में एक कार के साथ एक्सीडेंट हो गए गया। उस दुर्घटना के दौरान लड़के की आंखें की रोशनी चली गई। इस दुर्घटना के कुछ समय के बाद उनका जीवन फिर से सामान्य और सुखी बीतने लगा। वह लड़की चर्म रोग की वजह से दिन प्रतिदिन कमजोर और बदसूरत होती गई, लेकिन पति अंधा होने के कारण उनका दाम्पत्य जीवन ठीक चलता रहा और दिखाई न देने के कारण वह लड़का उससे पहले की तरह प्यार करता रहा। कुछ सालों बाद बीमारी के कारण उस लड़की की मृत्यु हो गई। पत्नी की मृत्यु होने के बाद वह लड़का अंदर से दुखी हो गया और वह शहर छोड़कर जाने वाला था। तभी उसके पड़ोसी ने उसे सांत्वना देते हुए कहा, अब आप तो अपनी पत्नी के बिना अकेले पड़ जाएंगे। वह आपका काफी ख्याल रखती थी। अब आपका जीवन अंधकार में कैसे व्यतीत होगा? तब उस लड़के ने अपने पड़ोसी की ओर देखा और गहरी सांस लेते हुए कहा, मैं कभी अंधा था ही नहीं, लेकिन मैं यह सोचकर अंधे होने का नाटक करता रहा कि कहीं मेरी पत्नी को उसकी बीमारी और बदसूरती के कारण यह ना लगे कि मैं उससे प्यार नहीं करता। इसीलिए मैं इतने सालों तक बिना कुछ कहे हुए अपनी पत्नी की खुशी के लिए अंधा बना रहा। यह बात सुनकर पड़ पड़ोसी की आंखों से आंसू छलक आए और वह लड़का वहां से उठकर चला गया। शिक्षा। अगर आप जीवन भर खुश रहना चाहते हैं तो आप लोगों की कमियों की तरफ ही नहीं, उनकी खूबियों की तरफ भी गौर करिए। आपका जीवन आसान हो जाएगा। ऐसे कहानियां सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और तुरंत video को लाइक करें।